Hello everyone, मैं साधना और बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का अपने चैनल Yummy pakao Yummy khao and Vlog पे। तो आज मैं लेके आई हूँ चुकंदर आलू पराठा, जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है ना, टेस्टी सा। तो अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को। और मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दे बेल आइकन के साथ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं चुकंदर आलू पराठा। तो यहाँ पे मैं तीन चुकंदर ले ली हूँ, ये छोटा है। अब इसको छील कर छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो इस तरीके से हमें काट लेना है। अब इसे जार में डाल के और हमें बिल्कुल फाइन पेस्ट इसकी रेडी कर लेना है। तो जार में मैं डाल दूँगी और इसके साथ एक कप पानी भी डाल दूँगी मैं। इसके बाद इसका हमें पेस्ट रेडी कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे पेस्ट हमारा बन चुका है। तो इस तरीके से पेस्ट बनाना है, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनाना है इसका। चलिए अब आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं हाफ़ के जी आटा ले ली हूँ और इस आटे में मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी। एक छोटा चम्मच नमक को डाल देना है हमें। और इसमें हमने जो चुकंदर का पेस्ट बना के रखा हुआ था उसको भी डाल देंगे और डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे फिर हम पानी डालेंगे, जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो हमें इसे, इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेना है, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं और ज़्यादा हार्ड भी नहीं चाहिए। अब यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से गूँथ लूँगी आटे को। तो ये देखिए आटा हमारा अच्छे से गूँथ चुका है। अब इसमें एक चम्मच ऊपर से छोटा चम्मच तेल लगाकर और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चारों तरफ से। तो तेल लगा के हमें ज़्यादा गूँथना नहीं है, बस ऐसे ही ऊपर से हमें लगा लेना है चारों तरफ और इसे ढक के हम छोड़ देंगे। अब हम आलू की स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैं तेल डाल दूँगी, सरसों का तेल एक बड़ा चम्मच, और इसमें मैं एक बारीक कटा हुआ प्याज और इसको डाल के हल्का सा भून लेंगे, जिससे इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए। तो प्याज हमारा हल्का सा भून चुका है। अब इसमें मैं लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को दरदरा सा कूट ली हूँ। अब इसको मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैं अदरक एक इंच ली थी और लहसुन आठ से दस लहसुन की कलियाँ और तीन से चार हरी मिर्च, और उसको मैंने अच्छे से कूट लिया था और उसको मैं डाल रही हूँ। तो ये तीनों चीज़ों को जब हम अच्छे से एक साथ मिक्स करके कूटते हैं ना तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो ये हमारा भून चुका है पेस्ट लहसुन अदरक का। अब इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम स्लो ही रखेंगे। अब इसमें वन फोर्थ भाग धनिया पाउडर मैं डाल दे रही हूँ और डालने के बाद इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सभी मसाले को हमें अच्छे से भून लेना है। मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तब इसमें मैं आलू डालूँगी। यहाँ पे मैं पाँच से छः आलू को बॉयल करके और मैश कर ली हूँ। अब इन आलू को हम मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। तो देखिए सभी आलू को डाल देंगे मसाले में और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब इसमें धनिया पत्ता मैं डालूँगी और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे धनिया पत्ता को। अजवाइन एक चम्मच उसको क्रश करके डाल देंगे। अब इसमें नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू के साथ। और एक छोटा चम्मच Amchoor Powder भी डाल दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें सभी चीज़ों को। तो ये हमारी आलू की स्टफिंग बनके रेडी हो चुका है। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस स्टफिंग को हम ठंडा होने देते हैं। जब ठंडा हो जाएगा फिर इसे हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम आटा देख लेते हैं। अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं आलू पराठा। तो यहाँ पे हम लोई बना लेंगे। आपको जितने बड़े साइज़ का बनाना हो आप उस अनुसार लोई को रेडी कर लें। तो इस तरीके से मैं लोई बना ले रही हूँ। बड़े साइज़ का ही बनाऊँगी क्योंकि स्टफिंग उसमें अच्छे से आएगा। तो इस तरीके से हमें सभी आटे का लोई रेडी कर लेना है। यहाँ पे सभी लोई रेडी हो चुका है। अब एक लोई को लेके हम सूखे आटे में डिप कर लेंगे और इसको फिर हम झाड़ देंगे अच्छे से। और चकले पे रख के इसे हमें हल्का सा बेल लेना है। आप इसको अगर दूसरे तरीके से भी भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, लेकिन मैं इसे हल्का सा बेल ले रही हूँ। अब इसके बीचों बीच हम आलू की स्टफिंग भरेंगे। तो इस तरीके से बीचों बीच में रख देना है।
और चारों तरफ से उठा के आटे को और इस तरीके से हमें बंद कर देना है ऊपर के साइड में लाके, और इसको सूखे आटे में हल्का सा डिप कर देंगे और इसे हम बेल लेंगे। हल्के हाथों से ही बेलेंगे और इसे ज़्यादा पतला नहीं कर रही हूँ मैं, थोड़ा मोटा ही रख रही हूँ। अगर आप पतला बनाना चाहते हो तो स्टफिंग थोड़ा कम भरें। ये देखिए मैं बेल के रेडी कर ली हूँ। तावे को रख दी हूँ गैस पे गर्म होने के लिए। तवा गर्म हो चुका है। अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी पराठे को। तो देखिए पराठे को हम डाल देंगे और इसको हमें दोनों तरफ से सेकना है। तो मैं इसे पलट दी हूँ और तेल भी लगा दी हूँ, स्किप हो गया है। तो आप इसमें चारों तरफ से तेल लगा लें। आप चाहें तो इसमें घी या बटर भी लगा सकते हैं। और दोनों तरफ से इसे हमें पलट पलट के सेक लेना है। देखिए कितना बढ़िया ये फूल के रेडी हो चुका है ना हमारा आलू पराठा। तो आप लोग भी इस तरीके से बनाइए beetroot aloo paratha, जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है। बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या कभी भी बना के खा सकते हैं। अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.